StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, फरवरी 2021 में उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में आए फ्लैश फ्लड से तो आप वाकिफ होंगे ही, जहां nanda devi के एक ग्लेशियर के गिरने से रायनी विलेज में भारी तबाही देखने को मिली थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सब के पीछे एक ऐसा nuclear device हो सकता है जो करीब 50 सालों से nanda devi में गुम है? आज हम इसी बात से पर्दा उठाएंगे और जानेंगे उस मिशन के बारे में जो nanda devi पर एक गहरा स्कार साबित हुआ। आखिर ऐसा कौन सा मिशन था जिसे इकोनॉमिक टाइम्स के articles James Bond in the Himalayas नाम देते हैं और जिसपे होम अलोन जैसी ब्रिलियंट मूवी के प्रोड्यूसर स्कॉट रोसेनफेल्ड एक मूवी भी प्रोड्यूस करने वाले हैं। लेकिन इन सबसे ऊपर इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि कैसे nanda devi पर खोया हुआ ये nuclear device हिमालयाज और उसके आसपास रहने वाले लोगों के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वीडियो यूपीएससी सीएसई के पर्सपेक्टिव से भी रिलेवेंट है और इस टॉपिक से जुड़े हुए सवाल आपसे GS3 के Environment सेक्शन में पूछे जा सकते हैं। इसके बारे में हम वीडियो के अंत में और भी बात करेंगे, पर फिलहाल के लिए हम अपने डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, इंटरप्शन के लिए माफ़ी, पर यह कोई ऐड नहीं है। बस आपसे एक ऐसी इंफॉर्मेशन साझा करनी है जिसकी मदद से हम एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाने की तरफ एक इंपॉर्टेंट कदम उठा रहे हैं। StudyIQ ने अपना UPSC Pre plus Mains live foundation batch start किया है, जिसमें आपको सारा का सारा कंटेंट लाइव दिया जाएगा। 900 प्लस आवर्स का live content, one to one mentorship, current affairs programs, prelims के practice questions, mains answer writing practice और भी बहुत कुछ। मात्र 19,499 के डिस्काउंटेड प्राइस पर अगर आप AG live coupon code use करते हैं। दोस्तों, अगर आप या फिर आपके दोस्त या भाई बहन कभी भी यूपीएससी का एक सीरियस अटेम्प्ट देना चाहते हैं तो I don't think कि इससे बेहतर मौका फिर कभी मिलेगा। एंड जस्ट टू मेंशन, ये प्राइस लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए है, तो कुछ ही समय में आप इन प्राइसेस में एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखेंगे। दोस्तों, क्लासेस की शुरुआत फर्स्ट ऑफ अगस्त शाम 6 बजे से हो रही है, तो अब आप भी AG live coupon code use करके अपनी यूपीएससी की तैयारी को भारत के बेस्ट एजुकेटर्स के साथ StudyIQ के फाउंडेशन बैचेस का सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं। इस बात से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगी। अब आप अपना वीडियो देख सकते हैं, but don't forget to use AG live, otherwise you will say कि बाकी लोगों को कम रेट्स पे ये कोर्स मिला है। बाकी सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सिलसिला शुरू होता है ईयर 1964 में, जहां कोल्ड वॉर अपनी चरम सीमाओं पर था। एक और अमेरिका कम्युनिज्म के बढ़ते इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए अपनी जियोपॉलिटिकल रीच बढ़ा रहा था, वहीं इंडिया भी 1962 में हुए इंडो चाइना वॉर के बाद से अपने नेबर चाइना को लेकर कॉशियस था। ऐसे में 1964 के दौरान जब चाइना ने शिनजियांग प्रोविंस में लेक लोपनूर के पास अपना पहला nuclear टेस्ट कंडक्ट किया तो इंडिया और अमेरिका दोनों ही देश चिंता में पड़ गए। United Nations Department of Defence की हेडक्वार्टर बिल्डिंग पेंटागन में चाइना के nuclear प्रोग्राम को टारगेट करने के लिए एक प्लान की शुरुआत हुई। CIA यानी अमेरिका सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी ने प्लान किया कि इंडियन इंटेलिजेंस ब्यूरो यानी कि IB की मदद से एक powerful listening device Indo Tibetan border पर रखा जाएगा, जिससे चाइना से आ रहे रेडियो सिग्नल्स की मदद से वहां हो रहे nuclear प्रोग्राम्स को ट्रैक किया जा सके। इसके लिए डिवाइस को एक ऐसी जगह पोजीशन करना जरूरी था जो तिब्बतन प्लेटू के बहुत क्लोज हो और जहां एक बेटर हाइट एडवांटेज और अनऑब्स्ट्रक्ट व्यू मिले। और यहीं से इस मिशन के लिए चुना गया 25,640 फीट ऊंचा और इंडिया का सेकंड टॉलेस्ट पीक nanda devi. इसकी हाइट का अनुमान आप 25 आईफिल टावर्स को एक के ऊपर एक लगाकर इमेजिन कर सकते हो, क्योंकि भारत के लिए भी चाइना उस वक्त एक बड़ी चुनौती थी, इसीलिए इंडियन इंटेलिजेंस ब्यूरो ने CIA के साथ हाथ मिलाया और इस मिशन को शुरू कर दिया और इस मिशन का नाम रखा गया ऑपरेशन हैट। लेकिन 56 किलोग्राम के nuclear device को इंडिया के सेकेंड हाईएस्ट माउंटेन के पीक तक ले जाना कोई आसान काम नहीं था। यहाँ चौंकाने वाली बात यह है कि इस nuclear device में इस्तेमाल होने वाले प्लूटोनियम की मात्रा हिरोशिमा में गिराए गए एटॉमिक बॉम्ब में इस्तेमाल हुए प्लूटोनियम से सिर्फ आधी थी। डिवाइस के साथ ही साथ 8 से 10 फीट का एंटीना, दो ट्रांसरिसीवर सेट्स और एक स्नैप यानी system for nuclear auxiliary power generator भी nanda devi पर सेटअप किया जाना था। और इस चुनौती भरे काम की बागडोर संभालने के लिए चुना गया उस वक्त के 14 प्रसिद्ध माउंटेनियर्स को। इन सब माउंटेनियर्स को थाउजेंड डॉलर पर मंथ की एक भारी अमाउंट दी गई। अगर इसे इन्फ्लेशन के हिसाब से देखा जाए तो आज ये वैल्यू कुछ 9400 डॉलर के इक्विवेलेंट है। इस टीम में शामिल थे अमेरिका के कुछ famous climbers doctor Robert Schaller, Tom Frost and Jim McCarthy. वहीं इंडिया से शामिल थे captain M S Kohli, Sonam Wangyal, H C S Rawat and G S. ये चारों 1964 में हुए इंडियन एवरेस्ट एक्सपीडिशन मिशन का पार्ट थे, जिसे कैप्टन कोहली द्वारा लीड किया गया और 9 लोगों के साथ सक्सेसफुली एवरेस्ट के समिट पर पहुंच वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट किया, जिसे आने वाले 17 सालों तक कोई नहीं तोड़ पाया। दोस्तों, एवरेस्ट एक्सपीडिशन इंडिया के लिए उस दौरान किसी जश्न से कम नहीं था। इंदिरा गांधी ने इस अचीवमेंट को आज़ादी के बाद की सिक्स्थ मेजर अचीवमेंट भी बताया और कैप्टन कोहली की तारीफ करते हुए कहा, the record of commander Kohli's expedition will find special mention in history. It was a masterpiece of planning, organisation, team work, individual effort and leadership. Expedition पर गई पूरी टीम को अर्जुना अवार्ड से नवाजा गया और समिट पर पहुंचने वाले कैप्टन कोहली और अन्य मेंबर्स को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया।
अपनी इस काबिलियत और कामयाबी के कारण कैप्टन कोहली को IB और CIA के जॉइंट मिशन के लिए चुना गया और उन्हें इस एक्सपेडिशन का कैप्टन बनाया गया। मिंट लाउंज के साथ हुए एक इंटरव्यू में कोहली बताते हैं कि उन्हें और उनकी टीम को इस मिशन की पूरी जानकारी नहीं थी। उन्हें बस इतना बताया गया था कि एक डिवाइस है जिसे nanda devi की चोटी पर पहुंचाना है। कोहली अपनी किताब स्पाइज इन द हिमालयाज में बताते हैं कि इस मिशन के लिए यूएस और इंडियन इंटेलिजेंस अपने नॉर्मल स्पाइज और पैरामिलिट्री पर रिलाई नहीं कर सकती थी और इस मिशन की सीक्रेसी बनाए रखने के लिए किसी भी हेलीकॉप्टर या अन्य एयरक्राफ्ट को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। इसीलिए इस डिवाइस को nanda devi की पीक पर पहुंचाने के लिए CIA और IB को स्किल्ड और एक्सपीरियंस माउंटेनियर्स की जरूरत थी। यही रीजन था जिसके कारण कैप्टन कोहली को इस मिशन के लिए चुना गया और उन्हें पूरी टीम को लीड करने की कमान सौंपी गई। अक्टूबर 1965 में शुरुआत होती है इस मिशन की। कैप्टन कोहली कुछ इंडियन क्लाइंबर्स और कुछ अमेरिकन क्लाइंबर्स, 7 प्लूटोनियम कैप्सूल्स और एक सर्वेलेंस इक्विपमेंट के साथ निकल पड़ते हैं स्टेयरकेस टू द हेवन कही जाने वाली nanda devi की चढ़ाई पर। ये ट्रैक अपने आप में एक बड़ी चुनौती था। बर्फीली हवाओं में सिर्फ बर्फ से ढके पत्थरों का सहारा लेकर ऊपर जाना, ऊंचाई बढ़ने के साथ ऑक्सीजन की मात्रा कम होना, साथ ही 56 केजी के डिवाइस को संभाल कर ऊंचाई तक ले जाना, ये किसी आम आदमी के बस की बात तो बिल्कुल भी नहीं थी। कैप्टन कोहली बताते हैं कि रास्ते की गंभीरता और खतरे को देखते हुए उनकी पहली प्रायोरिटी अपनी टीम की सेफ्टी इंश्योर करना था। जैसे ही उनकी टीम समिट के पास पहुंची, वहां का माहौल और बिगड़ गया। हवाएं तेज होने लगी और स्नो स्टॉर्म अपनी चरम सीमा पर पहुंचने लगा। इन हालातों को देखते हुए टीम ने डिवाइस को वहीं छोड़ने का फैसला किया और वापस नीचे उतरने लगी, क्योंकि ऐसे मौसम में टिक पाना ह्यूमनली पॉसिबल नहीं था। डिवाइस को एक छोटी चट्टान से मजबूती के साथ बांध दिया गया और एक छोटी गुफा समान जगह में उसे रख दिया गया। अगले ही साल जब टीम वापस उस जगह पहुंची तो उन्हें कुछ ऐसा देखने को मिला जिसने इस पूरे मिशन का चेहरा बदल दिया। डिवाइस वहां नहीं था जहां उसे होना चाहिए था। इस खबर ने CIA और IB दोनों को चौंका दिया। यहाँ सिर्फ एक स्पाइंग डिवाइस ही नहीं खोया था, बल्कि एक ऐसी दुर्घटना अपने आप को अंजाम दे चुकी थी जिससे शायद nanda devi के पास रहने वाले लोगों की जान खतरे में आने वाली थी। जिस ऊंचाई पर इसे छोड़ा गया था वहां तक किसी आम हेलीकॉप्टर का जाना आसान नहीं था। इसीलिए ईयर 1968 में यूरोप से दो मॉडिफाइड और स्पेशली डिजाइन हेलीकॉप्टर्स मंगाए गए जो 34,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ सकते थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये भी उस डिवाइस को ढूंढने में नाकामयाब रहे। nanda devi पर कई सर्च ऑपरेशंस के बावजूद ये nuclear device आज तक नहीं मिल पाया है। 1967 में CIA और IB द्वारा दूसरा स्पाइंग डिवाइस करीब 22,000 फीट ऊपर नंदा कोट पर इंस्टॉल किया गया। ये डिवाइस कुछ महीनों तक फंक्शनिंग रहा और साथ ही इसकी मदद से ये भी कंफर्म किया जा सकता है कि चाइना के पास कोई लॉन्ग रेंज nuclear बॉम्ब नहीं है।
दोस्तों, बात करें पहले nuclear device की तो कुछ थ्योरीज का मानना है कि ये डिवाइस किसी एवलांचे की वजह से nanda devi से काफ़ी नीचे खो चुका है। और चिंता की बात यह है कि इसमें इस्तेमाल होने वाले रेडियो एक्टिव एलिमेंट प्लूटोनियम की लाइफ 100 साल है। मतलब अभी भी अगले 30-40 साल तक इससे होने वाले नुकसान का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। अगर ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट nanda devi पर मौजूद रिवर सिस्टम्स में मिल जाते हैं तो ये एक बड़े स्केल पर कैलेमिटीज पैदा कर सकते हैं। कई थ्योरिस्ट का मानना है कि फरवरी 2021 में उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में आए फ्लैश फ्लड्स का रीजन nanda devi में खोए nuclear device ही है। आइए दोस्तों, अगले सेक्शन में समझते हैं इस पूरे इंसिडेंट को और साथ ही जानेंगे nuclear device से जुड़ी एक और बड़ी कॉन्स्पिरेसी के बारे में। आगे बढ़ने से पहले इस टॉपिक से रिलेटेड आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। आपको बताना है कि नीचे दिए गए ऑप्शंस में कौन सा पीक इंडिया में नहीं है, कंचनजंगा, नांगा पर्वत, माउंट एवरेस्ट या फिर nanda devi. आइए अब वापस चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टाइम्स ऑफ इंडिया में आई रिपोर्ट्स के मुताबिक चमोली में आए फ्लैश फ्लड्स में करीब 200 से भी ज्यादा लोग लापता बताए गए और करीब 82 डेड बॉडीज और human limbs flood affected areas में पाए गए। बीबीसी की रिपोर्ट्स बताती हैं कि nanda devi में आए हुए ग्लेशियर बर्स्ट की वजह से ऋषि गंगा और धौली गंगा के स्तर काफी तेजी से बढ़े, जिससे अल्टीमेटली एक फ्लैश फ्लड देखने को मिला। ये इतना पावरफुल था कि इसने रास्ते में आए ऋषि गंगा हाइडल प्रोजेक्ट और एनटीपीसीज तपोवन विष्णुगढ़ हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट दोनों को ही बुरी तरह डिस्ट्रॉय कर दिया। साथ ही इन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे करीब 200 लोग इस ट्रेजेडी का शिकार हुए। लेकिन यहाँ एक बड़ा सवाल यह है कि फरवरी में जहाँ विंटर्स अपने पीक पर होती है, वहाँ एक ग्लेशियर इतनी आसानी से कैसे गिर सकता है? रैनी विलेज में रहने वाले लोगों ने बीबीसी के कुछ रिपोर्टर्स को बताया कि उनके गांव में आए इन फ्लड्स की वजह nanda devi पर खोया nuclear device है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि nanda devi के जिस पार्ट से ये ग्लेशियर टूटा, ठीक उसी के आसपास ही 1965 में ये nuclear device खोया था। बेटर इंडिया नामक एक डिजिटल इंडिया न्यूज़ प्लेटफॉर्म को दिए इंटरव्यू में कैप्टन कोहली बताते हैं कि nanda devi पे गिरे ग्लेशियर की वजह वहां बर्फ की चट्टानों में दबा हुआ रेडियो एक्टिव प्लूटोनियम ही है। 1965 के बाद कैप्टन कोहली रैनी विलेज में ही पोस्टेड थे, जहां उन्होंने अपनी टीम के साथ अगले 3 सालों तक इस डिवाइस को ढूंढा। उन्होंने ऋषि गंगा के पानी को भी टेस्ट किया, ये देखने के लिए कि क्या उसमें रेडियो एक्टिव एलिमेंट तो नहीं है। पूरी टीम उस वक्त ये सोचकर परेशान थी कि कहीं ये डिवाइस पानी को कंटामिनेट न कर दे, क्योंकि इससे कई लोगों की जानें जा सकती थी। उस दौरान कोई मेजर एविडेंस तो नहीं मिल पाया, लेकिन फरवरी 2021 में nanda devi में गिरे इस ग्लेशियर ने 55 इयर्स के बाद वही डर फिर से जगा दिया। ईयर 2018 में Uttarakhand tourism minister Satpal Maharaj prime minister Narendra Modi से मिले और इस सिचुएशन की गंभीरता उनके सामने रखी। दोस्तों, इस पूरे इंसिडेंट के पीछे कई कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं। कुछ का मानना है कि पाकिस्तान द्वारा उस nuclear device को कैप्चर कर लिया गया है और कुछ मानते हैं कि इंडिया ने ही उस डिवाइस को वहां से मिसप्लेस कर दिया। लेकिन ये दोनों ही थ्योरीज गलत साबित हुई हैं। 1965 एक्सपीडिशन के करीब 10 साल बाद 1997 में CIA और IB के पास इस पूरे मिशन की एक डिटेल्ड अकाउंट हॉवर्ड कॉन द्वारा अमेरिका की आउटसाइड नामक मैगजीन में पब्लिश हुई। खबर बाहर आते ही पूरी दुनिया में ऐसा माहौल था जैसा मानो जेम्स बॉन्ड मूवी का कोई क्लाइमेक्स चल रहा हो। खासकर इंडिया में माहौल बहुत गंभीर हो चुका था। nanda devi के ग्लेशियर्स कई ट्रिब्यूटरीज में जाकर मिलते हैं जो इवेंचुअली गंगा का पार्ट बनाते हैं, जिससे करीब 200 मिलियन लोगों की जानें जुड़ी हुई हैं। nanda devi और उसकी सराउंडिंग सेंचुरीज को कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया और इस nuclear device को ढूंढने के लिए कई मिलिट्री एक्सपीडिशन किए गए। 1978 में वॉशिंगटन पोस्ट में भी इस nuclear स्पाइंग मिशन की स्टोरी ब्रोक आउट हुई और साथ ही रेडियो एक्टिव प्लूटोनियम से होने वाले नुकसानों से भी इंडिया को वाकिफ किया गया। तेजी से बढ़ते नेशनल और इंटरनेशनल प्रेशर के चलते तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर मोरारजी देसाई ने इस पूरे मिशन को पार्लियामेंट में सबके सामने रखा और बताया कि कैसे CIA और IB ने मिलकर इस मिशन को अंजाम दिया। 1966 में लाल बहादुर शास्त्री और होमी भाभा की मिस्टीरियस डेथ को भी इसी इंसिडेंट से जोड़ा जाने लगा। लाल बहादुर शास्त्री जो इंडिया के प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, वो उस दौरान एटॉमिक एनर्जी के मिनिस्टर इंचार्ज थे और Homi Bhabha atomic energy commission के चेयरमैन थे। र्यूमर्स ये थी कि शास्त्री जी को केजीबी द्वारा असैसिन किया, वहीं भाभा को CIA द्वारा बम किया गया है। दिल्ली बेस्ड न्यूज़पेपर की एक रिपोर्ट में ये सामने आया कि एक पेरिस बेस्ड पाकिस्तानी डिप्लोमेट उन पहले लोगों में से था जो भाभा की प्लेन क्रैश साइट पर सबसे पहले पहुंचा था और शायद इसी डिप्लोमेट ने भाभा के पास मौजूद कुछ क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स जो वो अमेरिका ले जा रहे थे उन्हें ऑक्यूपाई कर लिया। रिपोर्ट्स बताती हैं कि ये डॉक्यूमेंट्स हिमालय पर एक मिनी nuclear पावर प्रोजेक्ट से रिलेटेड थे, लेकिन इस र्यूमर को भी जल्द ही आउटलैंडिश बताकर डिसमिस कर दिया गया। कई स्पेकुलेशंस और कॉन्स्पिरेसीज के बावजूद एक बात तो बिल्कुल सच है और वो ये कि इस डिवाइस की करंट लोकेशन के बारे में किसी को कोई भी जानकारी नहीं है। ऐसे में अगर ये अभी भी nanda devi पर मौजूद है तो ये इंडिया के लिए अभी भी काफ़ी डेंजरस साबित हो सकता है। इस पूरे इंसिडेंट की सीक्रेसी और रेडियो एक्टिव प्लूटोनियम के सेवन कैप्सूल्स के nanda devi में गुम हो जाना बहुत से मूवी डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स को अपनी ओर आकर्षित कर चुका है। उनमें से ही एक है स्कॉट रोसनफेल्ड, जिन्होंने होम अलोन जैसी कई वर्ल्ड वाइड फेमस मूवीज को प्रोड्यूस किया है। कैप्टन कोहली ने टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए एक इंटरव्यू में बताया कि जल्द ही स्कॉट रोसनफेल्ड nanda devi पर हुए इस मिशन पर मूवी बनाने वाले हैं, जिन्हें डायरेक्ट करेंगे ग्रेग मैकलेन और मूवी में कैप्टन कोहली का रोल प्ले करेंगे रणबीर कपूर।
तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि कैसे CIA और IB ने चाइना के बढ़ते nuclear टेस्ट अटेम्प्ट्स को ध्यान में रखते हुए इस मिशन को अंजाम दिया। लेकिन फिर एक ऐसी अनहोनी हुई जिससे शायद आज भी भारत में गंगा और हिमालयाज के पास रह रहे लोग एक बड़े स्केल पर सफ़र करते रहे। डिवाइस कहाँ है ये आज भी एक टॉप मिस्ट्री है, या कहो तो एक टॉप सीक्रेट बना हुआ है, और ये टॉप सीक्रेट शायद किसी को नहीं पता। दोस्तों, इस पूरे मुद्दे पे आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ एंड करते हैं आज के एनालिसिस को। और जैसा कि वीडियो के पहले भाग में बताया कि इस टॉपिक से जुड़े हुए सवाल यूपीएससी के लिए काफ़ी रेलिवेंट हो सकते हैं, तो उसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसको आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, the frequency of urban floods due to high intensity rainfall is increasing over the years. Discussing the reasons for urban floods, highlight the mechanisms for preparedness to reduce the risk during such events. And with this question my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।